आपको ना ब्लॉग एंड आपको नहीं दे पाया थोड़ी कुछ प्रेशानी को वज़े से एक्ष्टल में कुछ इसू आ गया है इसे की बात कहले तो यार फिवर अगर आ गया है एंड कॉमन पोल्ड भी हो गया है कि मौसम को चेंच के कारणाइटिंग हो गया है कोई बात नहीं दोसको और सारी लोगों से एक चोटा सदर खास्त है कि दूआ करें कि हमारी से जल से दल ठीक हो जाए ताकि आपको मैं रेगुलर वीडियो देता रहा हूँ और दूसरी बात यह है यार कि देखो परदेश की लाइफ है ज्यादा तो नहीं है लेकिन फिर भी आपको पता हिए फीबर एक कैसा चीज़ होती है कि फीबर आने के बाद इंसान को अंदर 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 ही रूनी जो होता न वो खोकला कर देता है अरिदम अपने आप से कमजूर हो जाता है और सेम सिचुएशन में भी मैं हूं तो इसी लिए आपको प्लॉग नहीं दे पाया हूं नहीं आपको मैं रेडियो दे पाया हू हे आपको पता है कि यार प्रदेशी के लाइफ क्या मतली है अ लेकिन हम लोग आज गुल्च के अंदर है कहीं नहीं कहीं कुई भी जह किसी के लिइस तरह की प्रिशानी आता हूं तो हमेशा आप प्रिशानियों को फिस करना कैसे पता है थोड़ा सा याद करना उस पल को कि आज हम कहीं ने कहीं हैं तो उस माबाप के लिए हैं जिन्हों ने बहुत मसक्कत से बहुत प्रिशानियों से हमें पाथ और आज हमने के लिए छोटी सी प्रिशानियों उठा सकते हैं जिसने हमें नौ महेना रख कर ये पेट में पल-पल गैडलेंड की है पल-पल सोचती रही कि हमारे बच्चे को बच्चे के लिए हम कभी कुछ भी खाने का सोचती थी तो वो सबसे पहले उस बच्चे का सोचती जिस गर्ब में हमला है तो क्या हमारे साथ चोटी सी प्रिशानियों एगा तो हम तूट जाएंगे त्या बिल्कुल भी नहीं तूटना है बस अपने आपको सयम बना करके ये सथ तो आता जाता रहता है ज्यादा आपको हॉपलिस नहीं होना है बहुत सारे लोग अपने अपसला होता है रांग फ्रैक में ले लेते हैं तो ऐसा नहीं ले लेगा है फिस करना है प्रॉब्लम को बोला आता है ना दिकत ना परिशानी तो क्या मज़ा है जहीने में आंधी तुफान भी थम जाएगी जब लक्ष बना हो उस माबाप उस बहन उस भाई के लिए सीने म पुशली हमारी बहुत ही जद आप लोगों से मुलाकाते होगी ब्लॉक के मादे हम से सौट ब्लॉक के मादे हम से सब्सक्तर के लिए अल्ला हाफीज बाई बाई हम पम पन्सक्तर के मादे लिए के सyas भी संब दो कि मादे हमा भी कर दो не में बाइब दुटी दूबाच एक सेकते हैं यह हमार डुटी का सिस्टम अगरावन हो गया है आकम समेथे होगा है